गोदन में हुई लाखों की चोरी सोने चांदी के आभूशड साइद घर में रखे एक लाख रुपए ले गए चोर। दद्या जिले के ग्राम गोदन में अग्याद चोरों ने घर में घुसकर लाखो रुपए के सोने चांदी के आभूशड एवं नगती की चोरी कर ले गए हैं। सुचना मिलते ही गोदन पुलिस मौके पर पहुचकर जाच में जूटी हुई है। मिली जानकारी अनुसार गोदन धाना छेटर के ग्राम गोंदन में शुकरवार शरिवार दर्मियानी रात अग्याद चोरों ने रामकिशोर दांगी के घर की कुंडी काट कर घर घुसे और सोने चांदी के आभूशड सहीत करीब एक लाख नगत रुपए की चोरी कर ले गए फरियादी रामकिशोर ने चांकारी देते हुए बताया कि घर पर महिलाया केली थी हम सभी पूरुष खेट पर भूसा बना रहे थे तबी रातरी करीब दो बजे चार से पात चोर घर में मकान की कुंडी काट कर घुसाए और सोने की दो चंजीर दो अंगुठी बेदी नत एवं घर पर रखे एक लाख रुपए की चोरी कर ले गए चोरो ने महिलाओ के जागने पर महिलाओ के साथ मारपीट भी की जिसमें एक महिला के हाथ में फैक्चर हो गया वह दातिया अस्पताल में भड़ती है थाना प्रभारी नीरच कुमार ने बताया कि चोरी की सूचन मिलते ही पूलिस बल के साथ वे तुरंत मौके पर पहुचे और चाच में जुटी गए हैं चोरो का पता लगाने के प्रियास किये जा रहे हैं